स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए मोस्ट अवेटेड जो वैकेंसी रहती है Uttar Pradesh power corporation limited UPPCL की तरफ से यहाँ पे जारी की जा चुकी है। आप ये देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिफिकेशन नंबर है, advertisement for the post of technician electrical against advertisement number ten V S A two zero two two technician विद्युत। यहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल के बारे में बात करेंगे जो UPPCL technician की वैकेंसी आई है, इसमें कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कब इसके फॉर्म भरे जाएंगे, कब इसका एग्जामिनेशन होगा एंड क्या होगा आपका सिलेक्शन पैरामीटर। तो वीडियो को अंतिम तक देखिएगा, आपको सारी जानकारी यहाँ पे देखने को मिलेगी। एंड चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, साथ में वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसका नोटिफिकेशन का पीडीएफ आप यहाँ पे हम डिस्क्रिप्शन में ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक देंगे, वहाँ से आप ले सकते हैं, या हमारा टेलीग्राम चैनल है Tech Study ITI, वहाँ पे हम सभी तरह के नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर करते रहते हैं, वहाँ पे आप जुड़ जाएंगे, उसमें भी आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे इसको क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए, फिर यहाँ पे इसको देखते हैं। ये है आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन विद्युत सेवा आयोग की तरफ से जो जारी किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि Uttar Pradesh power corporation limited में यहाँ पे समूह गा की रिक्तियों हेतु सीधी भर्ती यहाँ पे की गई, जिसका सीबीटी एग्जाम के द्वारा क्या होगा, चयन होगा। एंड इसमें भारतीय नागरिक आवेदन कर सकते हैं, यानी ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं सिर्फ यूपी के तो यूपी के कैंडिडेट कर सकते हैं, अदर स्टेट के कैंडिडेट कर सकते हैं, लेकिन वो जनरल कैटेगरी यानी अनरिजर्व कैटेगरी में ही अप्लाई कर पाएंगे। यूपी स्टेट के जो कैंडिडेट होंगे उन्हें बाकी आरक्षण यहाँ पे मिल जाएगा। एंड इसमें अगर आप देखेंगे टोटल जो पोस्ट है वो निकाली गई है तीन सौ सत्तावन है यहाँ पे अनारक्षित, दो सौ इकतालीस है ओबीसी का, एक सौ सतासी अनुसूचित जाति और जनजाति का है, सत्रह है अनुसूचित जनजाति का एंड नवासी है ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स के लिए। ठीक है, तो बहुत ही अच्छी खासी वैकेंसी यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रही है। कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं वैकेंसी। आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों के पास आधार कार्ड जरूर होना चाहिए, फोटोयुक्त पहचान पत्र होना चाहिए। विज्ञापित पद जो हैं ये अधिक होने की संख्या में सीबीटी जो है एक से ज़्यादा दिन में या पाली में कराई जा सकते हैं इसके एग्जामिनेशंस। आरक्षण जो उत्तर प्रदेश के मूल निवासी होंगे उनका अनुमन्य होगा, अन्य प्रदेश के जो अभ्यर्थी हों अनारक्षित वर्ग के अंतर्गत आएंगे। केंद्र या राज्य सरकार या किसी अन्य विभाग की सेवा से निष्कासित व्यक्ति उपरोक्त पद हेतु अर्ह नहीं है। ठीक है, सातवें वेतनमान के अनुसार यहाँ पे सत्ताईस हज़ार दो सौ रुपये आपका जो है लेवल फोर का न्यूनतम जो स्तर है, वहाँ से आप बाकी सारे भत्ते जो हैं वो कारपोरेशन के जो नियम है उसके अकॉर्डिंग आपको देखने को मिल जाएंगे। शैक्षिक योग्यता की यहाँ पे बात करें तो अगर आपने हाई स्कूल या उसके समकक्ष परीक्षा विज्ञान एवं गणित विषय में उत्तीर्ण की हो, साथ में आपने एक ट्रेड में जो नीचे ट्रेड दिए गए हैं किसी एक ट्रेड में द्विवर्षीय जो है आपने एन या एससीवीटी का एग्जाम जो है आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रिकल है या इलेक्ट्रिकल कौशल विकास के अंतर्गत जो विद्युत वितरण आता है उसके अंतर्गत अगर आपके पास द्विवर्षीय कोर्स है, उसका सर्टिफिकेट है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। वायरमैन का इसमें नहीं लिखा, इसका मतलब वायरमैन के कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर पाएंगे, इलेक्ट्रीशियन के कैंडिडेट जो हैं वो आईटीआई से अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से या अनुभव के आधार पर प्राप्त या वांछित ट्रेड के अतिरिक्त कोई समकक्ष तकनीकी प्रमाण पत्र यहाँ पे मान्य नहीं होगा, इसीलिए हमने कहा कि वायरमैन के कैंडिडेट इसमें एलिजिबल नहीं रहेंगे। एज क्राइटेरिया की बात करें तो मिनिमम 18 साल मांगी गई है एक एक दो हज़ार बाईस को एंड मैक्सिमम जो है 40 साल। आयु में छूट आपको 5 ईयर्स एंड 3 ईयर्स की मिल जाएगी, जैसा आपको मिलता है उसके अकॉर्डिंग। भूतपूर्व सैनिक जो हैं उन्हें भी यहाँ पे सेना में अगर 5 वर्ष की अनुभव उन्होंने दिया है तो उन्हें भी जो है आयु सीमा में 15 वर्ष तक की छूट जो है अनुमन्य होगी। एक चीज़ और है, अप्रेंटिसशिप एक्ट के अंतर्गत अगर अप्रेंटिस प्राप्त अभ्यर्थी की निर्धारित आयु से अधिक होने की दशा में उन्हें प्रशिक्षण अवधि की सीमा तक यानी अधिकतम 2 वर्ष शिथिलता अनुमन्य रहेगी। ठीक है, तो अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया है तो यहाँ पे 2 वर्ष आपको जो है और शिथिलता अनुमन्य की जाएगी। अब फॉर्म भरने की फ़ीस देख लीजिए, यहाँ पे S C S T candidate के लिए आठ सौ छब्बीस रुपये एंड अन्य समस्त श्रेणी के लिए ग्यारह सौ अस्सी रुपये यहाँ फॉर्म भरने की फ़ीस रखी गई है, जिसको कि आप online debit card, net banking, credit card इनके थ्रू या चालान के माध्यम से जो है जमा कर सकते हैं। बाकी प्रमाण पत्र की बात करें तो आपको जो भी प्रमाण पत्र हैं वो प्रस्तुत करने पड़ेंगे, यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है। और ये सारे आपके जो प्रमाण पत्र हैं यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है कि जाति प्रमाण पत्र जो है वो इकतीस तीन दो हज़ार बाईस यानी इकतीस मार्च 2022 के बाद का जारी होना आवश्यक है। ई डब्ल्यू एस भी आप नया बनवाइएगा या तो इकतीस मार्च के बाद का हो तभी वो जो है वहाँ पे मान्य होगा। ठीक है, यहाँ एक चीज़ और है, देखिए जो लिखित परीक्षा होगी आपकी, जो प्रथम भाग में सफल घोषित अभ्यर्थी होंगे उन्हीं सूची में से द्वितीय भाग में प्राप्त जो मतलब सूची में से परीक्षा के द्वितीय भाग में प्राप्त अंकों की श्रेष्ठता के अनुसार 2 गुने शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेटों को मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। तो यहाँ पे परीक्षा की अगर बात कर लें तो परीक्षा की बात में अगर आप देखेंगे जो चयन प्रक्रिया है, 3 घंटे का आपका एक एग्जाम होगा। प्रश्न पत्र जो है 2 भागों का होगा। प्रथम भाग में आपके जो नीलिट है यानी N I E L I T है उसके ट्रिपल सी के स्तर का जो कंप्यूटर ज्ञान है उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। 50 प्रश्न होंगे, सभी प्रश्न एक अंक का होगा एंड 1/4 की यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग रहेगी। इसके बाद है कंप्यूटर ज्ञान की प्रथम भाग की परीक्षा में जो 20 अंक प्राप्त कर लेगा वही जो है उसी को अर्ह मानते हुए उसकी द्वितीय भाग का मूल्यांकन किया जाएगा, अदरवाइज आपकी कॉपी आगे नहीं चेक की जाएगी। थर्ड पोर्शन पे देखिए, कंप्यूटर ज्ञान के प्रथम भाग में अर्जित अंक मेरिट के लिए नहीं मान्य होंगे। ठीक है, लेकिन 20 अंक आप पाएंगे तभी आपकी आगे की कॉपी चेक होगी। एंड द्वितीय भाग में आपको टोटल मिलेंगे क्वेश्चन जो मिलने वाले हैं यहाँ पे 200 क्वेश्चन मिलने वाले हैं, तीन घंटे का पेपर होगा। 20 क्वेश्चन आपके होंगे सामान्य अध्ययन तार्किक ज्ञान के, 15 होंगे सामान्य हिंदी के, सामान्य अंग्रेजी के 15 और तकनीकी विषय ज्ञान के जो है 150 क्वेश्चन होंगे। टोटल 200 क्वेश्चन होगा एंड इसमें भी आपको मिनिमम जो है 33.5% अंक आपको लाना है, ठीक है। अर्थात ऐसे अभ्यर्थी जो सड़सठ अंक से कम पाएंगे वह चयन प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे। तो मिनिमम आपको जो है 67 नंबर यहाँ पे ले आना पड़ेगा। पहले यहाँ पे जो है वो चीज़ बना दी गई, बाकी मेरिट लिस्ट के आधार पे आपका चयन होगा। परीक्षाएं कहाँ कहाँ होंगी? लखनऊ, वाराणसी, मेरठ, आगरा और कानपुर शहरों में होगी। अभ्यर्थियों के शहरों आ, मतलब संख्या के आधार पे जो हो सकता है परीक्षा के स्थान को बढ़ाया या घटाया भी जा सकता है। ऑनलाइन आवेदन होगा, जिसका कि आपको प्रॉपर हम वीडियो बना के बता देंगे कैसे आपको ऑनलाइन आवेदन अपने मोबाइल फ़ोन से रखना है एंड कब उसका एडमिट कार्ड आएगा। सारी अपडेट आपको यहाँ पे जो है टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। आवेदन की डेट की बात करें तो 27 सितंबर से लेके 19 अक्टूबर तक जो है आवेदन आप ऑनलाइन कर पाएंगे। फीस पे करने की डेट भी 27 सितंबर से 19 अक्टूबर तक है। अगर आप चालान के थ्रू जमा करते हैं तो आपको दो दिन का यहाँ एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा। एंड परीक्षा की संभावित तिथि है नवंबर 2022 के चतुर्थ सप्ताह, यानी नवंबर के लास्ट में आपके एग्जामिनेशन भी हो सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर कई शिफ्ट में परीक्षा हुई तो यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन का एक मेथड दिया हुआ है, इसके बेसिस पे नॉर्मलाइज करके आपका स्कोर जारी किया जाएगा। तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आप लोग यहाँ पे अच्छे से तैयारी में लग जाइए। इलेक्ट्रीशियन के जितने कैंडिडेट हैं उनके लिए तो ये बहुत ही अच्छा मौका है। काफ़ी टाइम बाद इतनी ज़्यादा वैकेंसी आई है तो आप लोगों को कोई मौका छोड़ना नहीं है। अभी आप देख सकते हैं इसमें वैकेंसी आई, फिर आपकी डीआरडीओ में भी वैकेंसी आई है, बीएसएफ में आई है, इतनी आईओसीएल में आई, इतनी सारी परमानेंट जॉब में। अब बस आपकी मेहनत की बारी है, सरकार आपको मौका दे रही है, वैकेंसी आपको मौका दे रही है एंड जल्दी ही इसकी क्लासेस भी आपको मिल जाएंगी। पहले आपको डिटेल सिलेबस का वीडियो मिलेगा, उसके बाद क्लासेस मिलेंगी। थैंक यू वेरी मच, बने रहिएगा चैनल पे। जैसे आता है अप्लाई करने का डेट आपको उसका वीडियो ज़रूर मिलेगा। Thank you.